शिमला के गेटी थेयर्टर में स्थानीय लोगों और पर्यटकों को चार दिन तक उत्तर परदेश, चंडिगर और हिमाचर परदेश के कलाकारों दौरा बनाये गए चित्रों की प्रदर्शनी देखने का मौका मिलेगा रविवार को इस चार दिवसिय चित्रकला प्रदर्शनी वा बिक्री का शुभारंब सोलन डिगरी कॉलिज के एसोसियेट प्रोफेसर डॉक्टर चमन शर्मा ने किया शिमला के गेटी छेटर के टेवरन हॉल में चार दिवसिय चाया चित्र प्रदर्शनी का आयोजन किया जा रहा है जिसमें हिमाचल, उत्रप्रदेश और चंडिगड के चार कलाकारों द्वारा तयार किये गए चित्रों का प्रदर्शन किया जा रहा है 27 नवंबर तक चलने वाली इस प्रदर्शनी का उधगाटन रविवार को सोलन डिगरी कॉलेज के एसोसियेट प्रोफेसर डॉक्टर चमन शर्मा ने किया सोलन के इवा चित्रकार बलदेव पंवर द्वारा आयोजित इस प्रदर्शनी में उत्रप्रदेश की दीपलक्षमी, चंडिगड के संतोष कुमार और सोलन के सुमंत वढ़ेरा द्वारा तयार किये गए चित्र प्रदर्शनी और बिक्री के लिए लगाए गए हैं इस प्रदर्शनी में वैसे तो हर क्षेत्र से संबंधित चित्र लगाए गए हैं लेकिन वन्य जीव प्राणी पर आधारी चित्र प्रदर्शनी का मुख्य आकर्शन है प्रदर्शनी के शुभारंभ मौके पर बतोर मुख्यतिति शरीक हुए डॉक्टर चमन शर्मा ने उभरते हुए युवा कलाकारों को देखने और सीखने को बहुत कुछ मिलेगा कि शच की हसे शच रच जानता हूं नहीं अवर नहीं हैं कि अवी में काफी कि अौर्शनी हम नेदेखना के जानता हुए हम भुष्ची की बाति है की जब एक तीकोर एक्से टीक서 Wochenك's को व एक reward वो समझता है जब उसके पढ़ायोए सुदेंट इस लेवल का एक्जिबिशन का और्गनाइज करते हैं बल्देव पावर एक जमाने में डिग्री कॉलेज में पढ़ा करते थे तो आज ये काफी नॉटने इंडिया बल्कि इनकी पेंटिंग के जो लवर हैं वो विदेशों में भी हैं काफी सारी कंट्रीज में जो आठ लवर्ज हैं इनके आठ वर्ग को खरीउते हैं और एप्रिशेट करते हैं प्रदर्शनी के आयोजिक बल्देम पवर ने बताया कि इससे पहले वो दिल्ली और कुल्लो में भी चित्रकला प्रदर्शनी लगा चुके हैं और अब मुंबई में प्रदर्शनी लगाने की उनकी यूचना है उन्होंने युवाओं से कला के क्षेतर में निरंतर कारे वो आगे बढ़ते रहने का आवान किया ताकि अपने शौक के साथ साथ वो इसे रोजगार के रूप में भी अपना सके जादा है टाइगर्स पे उन पर जादा काम हमारे हैं वाडलाफ पर गड़ाव गराव यह पेंटिंग यहां के अग्जिबिशन लगाने का उदेश है कहा है यहां पर यह कि मिसद तीन आर्टिस्ट और है इन्हें परमोड करना है एक परमोड करना भी हो जाएगा इनके फस्फस्ट एग्जिबिशन लगए इस वाई में साथ तो इनको परमोशन भी मिलेगा थोड़ा यहां से और जो लोग हैं यहां पर दिखेंगे भी ज़्या काम शिमला के लाबा और कहां कहां लगाएंगे किया है मैंने कुल मनाले में किया है और कहां लगाएंगे कहां अभी में को मुंबई में भी लगाना है युवां को के संदेज देना चाहेंगे मैं युवां को यह संदेज देना चाहता हूँ कि आप काम करते रहें और यह बहु अच्छा है लोगों को दिखाएं काम और आगे बढ़ते रहें उसे कॉंटाक भी कर सकते हैं काम करना चाहिए Bureau Report City Channel शिम्ला